हेलो दोस्तों, मैं सुमित और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे कि आप लोगों को पता है कि Redmi Note 7 और 7s के लिए भाई miui 12.5.1.0 का अपडेट, Indian Stable Update जो था 677 का अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका था भाई कल रात को ही। और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना के बता दी थी कि अपडेट आया है, जाके अपडेट इंस्टॉल कर लो। काफ़ी सारे लोगों को अपडेट मिला, काफ़ी सारे लोगों को नहीं मिला, तो जिनको नहीं मिला कैसे इंस्टॉल करना आज की इस वीडियो में बता दूंगा। बाकी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा ये जो अपडेट आया इसको ना ही इंस्टॉल करो तो ही फ़ायदा, क्योंकि फीचर्स तो कोई मिले नहीं है। बाकी इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स को हटाया गया है, तो वीडियो पूरी वॉच करना तभी आपको पता चलेगा क्या क्या चीज़ आई है, क्या क्या चीज़ हटाई गई है। देख सकते हो 12.5.1.0 Indian Stable Update है, यहाँ पर मैंने इंस्टॉल किया है, एंड्रॉइड 11 बेस्ड ही है और यहाँ पर miui 12.5 का लोगो हमें देखने को मिलता है। miui 12.5 में काफ़ी सारी उम्मीदें लगा के मैं बैठा था कि काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे, लेकिन फीचर्स नहीं ऐड किए गए, फीचर्स को रिमूव किया गया और कुछ नहीं। तो क्या है सब कुछ आज की इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो पसंद है कि वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी मैं इस टाइप की वीडियोस बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। और हाँ, अगर आपको भाई कोई भी क्वेश्चन पूछते हो भाई कमेंट सेक्शन में तो 10 मिनट के अंदर अंदर पूछ लिया करो, तभी मैं आपको रिप्लाई कर पाऊंगा, क्योंकि 10 मिनट के बाद मैं बिजी हो जाता हूँ या तो पूछ लिया करो तो मैं आपका जरूर से रिप्लाई कर दूंगा। देखो अब यहाँ पर हम बात करते हैं इस अपडेट की। तो देखो ये जो अपडेट था यहाँ पर ये रोल आउट होना स्टार्ट होता है रात को। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख लो भाई इसके अंदर चेंज क्या किया गया। अपडेट का वर्जन है 12.5.1.0। यहाँ पर आप देख सकते हो सिक्योरिटी पैच जो है वो अगस्त का कर दिया गया और एंड्रॉइड 10 ही है, एंड्रॉइड 11 इस डिवाइस के अंदर नहीं आएगा। पहले मैं बता दूं, काफ़ी का, पता लगे आप बाद में पूछते रहो भाई एंड्रॉइड 11 कब आएगा Redmi Note 7 7s के अंदर, तो कभी नहीं आएगा, आप ओनली फॉर कस्टम रोम के अंदर यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स वगैरह की। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर बात करूंगा इसके अंदर कोई फीचर्स तो मिला नहीं है, जो भी मिले वो मैं बताऊंगा। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करें फीचर्स कौन कौन से हटाए गए हैं। देखो सबसे एक फीचर हटाया गया वो है यहाँ पर कंट्रोल सेंटर। तो कंट्रोल सेंटर में आप देख सकते हो बैकग्राउंड आप देख सकते हो ब्लर जो है वो गायब कर दिया गया है। अब भाई क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा। देख सकते हो इससे जो पिछला अपडेट था उसके अंदर बैकग्राउंड ब्लर था, ठीक है, जो आप miui 12.0.2.0 यूज कर रहे थे उसके अंदर बैकग्राउंड ब्लर था, लेकिन ये miui 12.5 आने के बाद बैकग्राउंड ब्लर गायब कर दिया गया, जो कि यार मेरे को काफी बुरा लगा। बैकग्राउंड देख सकते हो यार कैसे ग्रे ग्रे टाइप का लग रहा है, भद्दा लग रहा है देखने में, इसका बैकग्राउंड ब्लर गायब कर दिया गया है। बट मैंने एक वीडियो बना रखी है कैसे आप बैकग्राउंड इनेबल, ये जो बैकग्राउंड ब्लर है इसको इनेबल कर सकते हो बिना रूट बिना टीडीआरपी Recovery के। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चेकआउट कर लेना, वरना मैं एक वीडियो और बना दूंगा Redmi Note 7 7s के लिए, उसके लिए आप जरूर से वेट कर लेना। देख सकते हो यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लर गायब कर देगा। अब यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर की मैं आपको दिखाई दूँ एक चीज और, सेटिंग में जाओगे, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो नोटिफिकेशन एंड क्या लिखा हुआ है कंट्रोल सेंटर। इसमें आप जाओगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर कहाँ है ये बताओ मेरे को। यहाँ पर कहीं पर आपको कंट्रोल सेंटर दिखाई दे रहा है कि कंट्रोल सेंटर ऑन ऑफ कहाँ से करें, पुराना वाला कहाँ से जाए, तो ये जो ऑप्शन है ये भी गायब कर दिया है।
भाई कौन से नशे कर रखे हैं भाई, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। देख सकते हो यहाँ पर कहीं पर भी कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन नहीं लिखा कि कंट्रोल सेंटर को स्विच कैसे करना, ओल्ड वाले में कैसे करना। उसके लिए सिंपल अब आप यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर लिखना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पर कंट्रोल लिख दोगे, ठीक है, यहाँ पर आप जैसे कंट्रोल लिखोगे तो यहाँ पर आप जैसे आ गया कंट्रोल सेंटर स्टाइल, ये देख सकते हो यहाँ पर आ चुका। अब ये आपको सर्च करके ढूंढना पड़ेगा, यहाँ से जाओगे तो ओल्ड वर्जन आ जाएगा, देख सकते हो ये ओल्ड वाला आ चुका है, नए वाले में जाओगे तो नए वाले में आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से करना। Background ब्लर दोनों में ही गायब कर देगा, जो कि काफ़ी बेकार मेरे को देखने में लग रहा है। बट यहाँ पर यार ये कंट्रोल सेंटर देख सकते हो, इसमें लिखा हुआ है कि कंट्रोल सेंटर जो नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर, उसके बाद कंट्रोल सेंटर में है। बट यहाँ हम जाते हैं नोटिफिकेशन, इसके अंदर तो कोई भी नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन ही नहीं है, तो इस चीज़ को गायब कर दिया गया। तो देख लो दो चीज़ मैंने आपको बता दी जो कि गायब किया गया। अब तीसरी चीज़ की बात करें तो यहाँ पर एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है होम स्क्रीन का। होम स्क्रीन पहले भी था लेकिन इसके अंदर थोड़ा बहुत चेंजेस किए गए। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा सिस्टम नेविगेशन, आप इस पर टैप करोगे तो आपको ये जो यूआई है पहले एडिशनल सेटिंग में देखने को मिलता था, लेकिन अब यहाँ देखने को मिलता है। बटन्स पर टैप करोगे तो आपको बटन्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी सही है, काफ़ी सारे लोग बटन यूज़ करते हैं। लेकिन अब चल रहा भाई गेस्चर का जमाना, लेकिन यहाँ से इन्होंने गेस्चर को ही रिमूव कर दिया है। भाई पहले फीचर देते हो फिर उसके बाद हटा देते हो, भाई यही काम है भाई, अब रह गया इनके पास और कुछ नहीं है। अब देख सकते हो जो आपको गेस्चर बाहर देखने को मिलता है तो वो गायब कर दिया गया है। अब पता नहीं क्यों गायब किया, ये तो बोल देंगे भाई हमने फ़ोन की परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए गायब किया गया, बट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। यहाँ पर गेस्चर जो आता था वो गायब कर दिया गया। अब लॉन्चर वॉन्चर कुछ भी डाल लो, नहीं आने वाला। मैं ट्राई करूँगा कुछ जुगाड़ लगाने की, अगर आता है तो मैं जरूर से बताऊँगा। तो ये चीज़ भी इसके अंदर रिमूव की गई है। तो अभी तो मैं आपको कोई फीचर वगैरह बता नहीं रहा हूँ, अभी बताऊँगा क्या आया नया। तो ये चीज़ें भी इसके अंदर कर दी गई भाई, यहाँ से ये गायब कर दिया गया। अब आगे हम बात करें, देखो यहाँ पर होम स्क्रीन के अंदर सारे ही डिवाइस के अंदर एक ये रिसेंट जो ये चेंज करने का ऑप्शन आ रखा है, बट इस डिवाइस के अंदर वो भी नहीं आया। भाई क्या miui 12.5 में क्या दिया है पता नहीं। अब देखो अब यहाँ पर अगली चीज़ की हम बात करें, अगर आपका ये रिसेंट ओपन हुआ है तो रिसेंट पहले क्या होता था, अगर आपको फ्लोटिंग विंडो या फिर स्लिप स्क्रीन या फिर ऐप की इन्फॉर्मेशन करनी थी, आप सिंपल इस पर टैप करके रखते थे और यहाँ पर ऑप्शन आ जाता था। लेकिन अब आप देखो टैप करके रखने के बाद जो भी एप्लीकेशन होगा उसका इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाता भाई ये भी यहाँ पर ऐड कर दिया गया। पता नहीं भाई क्या क्या ऐड कर रहे हैं। देख सकते हो यहाँ पर आप थ्री जो ऑप्शन आते थे, थ्री आ निकल के आते थे, एनिमेशन आ जाती थी इधर के साइड से, तीन ऑप्शन आते थे, विंडो फ्लोटिंग विंडो ओपन करना या क्या ओपन करना, वो भी यहाँ से गायब कर दिया गया। तो कुछ देख लो भाई इस तरह से सस्ते नशे कर रहा के सारे के सारे फीचर्स इसमें से हटा दिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ भाई अगर आपको ये सब कुछ अच्छा लग रहा है तो भाई आप कर सकते हो अपडेट, अदरवाइज तो मैं यही कहूँगा भाई सारे फीचर्स इसमें से रिमूव किए गए, बाकी आपकी मर्जी आपको करना नहीं करना। यहाँ पर आप सिंपल इसको स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडो देख सकते हो, यहाँ पर कोई भी फ्लोटिंग विंडो तो मेरे को देखने को मिल ही नहीं रहा भाई, फ्लोटिंग विंडो कहाँ से आएगा। देख सकते हो यहाँ पर ये फ्लोटिंग विंडो का कोई ऑप्शन ही नहीं आ रहा इसके अंदर। यहाँ पर हम इसको ओपन करके देख लेते हैं, होम स्क्रीन पर ले आते हैं, कोई भी फ्लोटिंग विंडो का अब ऑप्शन नहीं आ रहा है। पहले यहाँ पर साइड में आता था फ्लोटिंग विंडो का, ना ही ऊपर आया था। फ्लोटिंग विंडो कहाँ गायब कर दिया गया भाई वो तो यही जाने। फ्लोटिंग विंडो भी यहाँ पर नहीं चल रहा और यहाँ से रिसेंट से जो ये भी यहाँ पर रिमूव कर दिया गया। तो यार काफ़ी ज़्यादा बेकार कर दिया गया।
तो ये कुछ चीज़ें की गई है भाई इसके अंदर जो कि मेरे को काफ़ी बेकार लगी। अब यहाँ पर थोड़े बहुत फीचर्स की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले सिस्टम अपडेट ये आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर थोड़ा सा यूआई चेंज किया गया है। पहले आप देख सकते हो ये यहाँ पर देखने को मिलता है और अदर वाले का जो यूआई है आप देख सकते हो किस तरह से आ रहा है, साइड साइड में देखने को मिल रही है जो कि कुछ इस तरह से देखने को मिलते हैं। पहले इसी तरह देखने को मिलते थे, लेकिन ये हो गए भाई यहाँ पर इसके सिस्टम के एप्लीकेशन, ये हो गए भाई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो कि आप प्ले स्टोर से भी अपडेट कर सकते हो। तो इस तरह से इसका यूआई चेंज किया गया जो कि काफ़ी अलग देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको मैं कुछ और चेंजेस दिखाऊँ, यहाँ पर शेयर एंड इसमें जाओगे तो यहाँ पर इसका जो यूआई है इसको भी थोड़ा बहुत चेंज किया गया है, जो कि आपको थोड़ा बहुत यूआई में थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा। तो इसका भी यहाँ पर यूआई चेंज करनी है, इसके अलावा कुछ नहीं है। सिम कार्ड एंड नेटवर्क्स में जाओगे तो इसका भी आपको यूआई थोड़ा सा देखने को मिलेगा। इसका यूआई पहले था नहीं था, I don't know, but ये मेरे को लग रहा कि ये जो ऊपर नीचे वाला इसका थोड़ा यूआई चेंज किया गया। पहले क्या था ये वाला चीज़ जो इसके साइड में था इधर इधर आता था, लेकिन ऊपर नीचे किया गया है, तो इसका भी थोड़ा बहुत यूआई चेंज किया गया। बाकी यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं किया गया, सब कुछ सेम टू सेम हमें देखने को मिलता है। बाकी और क्या चेंज किया गया वो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। आप फिर से यहाँ पर होम स्क्रीन में चले जाओगे तो होम स्क्रीन में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ब्लर ऐप प्रीव्यू का। आप इसमें चले जाओगे तो आपको एक यहाँ पर इसका यूआई चेंज देखने को मिलेगा जो कि कुछ इस तरह से। तो इसका ये यूआई चेंज किया गया, बस यूआई में ही चेंज किया गया और कुछ ज़्यादा यहाँ पर चेंज नहीं किया गया। तो बस ठीक है, ये आपको चेंज देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ से लेकर यहाँ तक सब कुछ सेम टू सेम है। बाकी यहाँ पर ये भी सही है, सब कुछ सेम है। प्राइवेसी प्रोटेक्शन ये भी पुरानी वाली नई वाली तो ऐड कर देते, ये भी नया ऐड नहीं किया गया। और यहाँ पर बैटरी की हम बात करें तो मेरे को बैटरी का यूआई थोड़ा बहुत नया देखने को मिल रहा है। हो सकता है कि इसमें पुराना, क्योंकि काफ़ी पुराना अब वर्जन चल रहा था, तो इसमें थोड़ा बहुत नया यूआई आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो थोड़ा बहुत आपको अलग देखने को मिल रहा होगा, पहले अलग टाइप का आता था लेकिन अब अलग टाइप का आ रहा है जो कि थोड़ा सा अलग देखने को मिलता है। तो ये आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करें ऐप्स के अंदर, तो ऐप्स के अंदर एक नया फीचर ऐड किया गया मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट। तो ये जो ऑप्शन है ये काफ़ी सही ऐड कर दिया गया। ये जो आपकी फ़ोन की परफॉर्मेंस को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करेगा। देखो मान के चलो यहाँ पर इसमें काफ़ी सारे एप्लीकेशन है, यहाँ पर रिकॉर्डर है, रिकॉर्डर को आप कभी भी यूज़ नहीं करते हो, ठीक है। मैं बता रहा हूँ अगर रिकॉर्डर यूज़ नहीं करते तो आप इसको बंद कर दो और बंद करने के बाद रिमूव हो जाएगा। उसके बाद सर्विस एंड फीडबैक कभी यूज़ नहीं करता भाई मैं भी, आप भी यूज़ नहीं करते होगे तो इसे भी बंद कर दो। उसके बाद यहाँ पर आप स्कैनर आता है भाई, इसको भी हम कभी यूज़ नहीं करते, इसको भी बंद कर दो। कैलेंडर है, कैलेंडर को भी आपका मन चाहे तो आप इसको भी रिमूव कर सकते हो। अब रिमूव करने के बाद होगा क्या, ये जो सारे एप्लीकेशन है ये होम स्क्रीन से गायब हो जाएंगे। देख सकते हो यहाँ से इसकी जो एप्लीकेशन है वो गायब हो चुके हैं, ठीक है, जो जो मैंने रिमूव किया। अब ये होगा ये कि Background में ये एप्लीकेशन भी रन नहीं करेंगे, इससे आपकी फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो miui 12.5 में परफॉर्मेंस को देखा गया है, तो ये जो फीचर है ये जो मेरे को काफ़ी तगड़ा लगा। आप यहाँ से जितने भी फालतू एप्लीकेशन है सबको रिमूव कर दो, ये Background में कभी चलेंगे नहीं और आपकी जो फ़ोन की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी सही देखने को मिला। बाकी यहाँ पर डुअल ऐप्स है, इसकी थोड़ा बहुत यूआई चेंज किया गया। पहले तो डायरेक्टली डुअल ऐप्स बन जाते हैं, थोड़ा बहुत यूआई ये चेंज है।
और कुछ ज़्यादा नहीं है। स्पेशल फीचर की हम बात कर लेते हैं, देखो स्पेशल फीचर में यहाँ पर वीडियो, यहाँ पर सॉरी वीडियो टूल बॉक्स बोल रहा, यहाँ पर वीडियो टूल बॉक्स भी है और यहाँ पर गेम टर्बो है, ठीक है। गेम टर्बो में यहाँ पर काफ़ी सारे लोग सोच रहे हैं वॉइस चेंजर ऐड किया होगा, तो भाई देख लो अभी हकीकत में आपको दिखा देता हूँ वॉइस चेंजर ऐड किया है नहीं किया है। तो भाई यार ये क्या ओपन हो गया, तो इसको हम यहाँ पर जाते हैं, इसको हम म्यूजिक वाले में ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर ओपन कर लिया, ओपन करने के बाद यहाँ पर गेम टर्बो हमारा यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर अब आप देख सकते हो यहाँ से साइड से ओपन किया और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ भाई, हो जाए अलाउ, अलाउ करने के बाद ये देख सकते हो यहाँ पर गए हम और यहाँ पर आप देख सकते हो साइड में कहीं पर भी आपको वॉइस चेंजर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वॉइस चेंजर का ऑप्शन उसी डिवाइस में मिलता है जिसमें पहले से सपोर्ट है, हमारे डिवाइस में सपोर्ट नहीं तो हमें मिलेगा नहीं। बस एक ऑप्शन है वो है टाइमर का, जो कि ऐड कर दिया गया है, बस इसके अलावा कुछ भी यहाँ पर चेंज नहीं किया गया। बाकी सब कुछ सेम टू सेम वैसे ही। बाकी यहाँ से आप फ्लोटिंग विंडो यूज़ कर सकते हो, यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का यूज़ दिया गया लेकिन मेन जो है वहाँ पर फ्लोटिंग विंडो नहीं है, तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। बाकी यहाँ पर सब कुछ सेम है, वीडियो टूल बॉक्स बिल्कुल सेम है, फ्लोटिंग विंडो दिया गया और यहाँ पर लाइट मोड दिया गया, लाइट मोड आप यूज़ करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। सेकेंडरी स्पेस है, इसका भी यूआई चेंज किया गया, सबका यूआई चेंज किया गया और कुछ ज़्यादा यहाँ पर चेंज नहीं किया गया है। और यहाँ पर सब कुछ सेम टू सेम देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर अगर आप यहाँ अकाउंट है साइन में चले जाओगे तो इसका भी यहाँ पर थोड़ा बहुत यूआई आपको चेंज देखने को मिलेगा, इसके अलावा कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिलेगा। तो देखो ये सब कुछ चेंजेस यहाँ पर किए गए थे, तो मैंने सोचा यार आपको बता दूँ, तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। बाकी यार ये यहाँ पर कुछ इस तरह से दिए गए हैं जो कि यार काफ़ी अब मेरे को अजीब लगा इस अपडेट, और कुछ भी ज़्यादा खास नहीं दिए गया इस अपडेट में। मैं सोचा कैमरे के अंदर जो एक नया यूआई देखने को मिल रहा है वो है मोर ऑप्शन में, वो भी यहाँ पर ऐड नहीं किया गया है। तो Redmi Note 7 7s के साथ तो भाई नाइंसाफ़ी हुई है। बाकी यहाँ पर गैलरी के अंदर मैं दिखा देता हूँ, थोड़ी बहुत गैलरी चेंज की गई है, देख सकते हो यहाँ पर ब्लैक ब्लैक गैलरी आ जाती है, शायद वो miui 12.5 के बाद आ गई हो, सॉरी miui 12 के बाद शायद ये वाली गैलरी आ गई हो इस डिवाइस के अंदर, मेरे को याद नहीं है, बट मेरे को लग रहा है थोड़ा बहुत गैलरी में यूआई चेंज किया गया। और फिल्टर्स में जाओगे तो कुछ फिल्टर्स वगैरह ऐड किए गए, तो आप फिल्टर्स वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। बाकी सब कुछ सेम टू सेम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। भाई कोई ऐसा फीचर ऐड नहीं किया गया है जिससे कि हाँ लगे कि हाँ भाई miui 12.5 का यहाँ पर फीचर आया। बस एक है भाई सिस्टम के जो कुछ एप्लीकेशन है उनको आप रिमूव कर सकते हो, परमानेंटली अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, ओनली फॉर रिमूव कर सकते हो। बाकी यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं, डाटा ऑफ रहेगा तभी आपको ये चीज़ दिखाई देगी। तो यहाँ पर आप देखते हैं इसका थोड़ा बहुत यूआई चेंज किया गया, मोर पे जाओगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से मिल जाएगी। बाकी ये यहाँ पर रिंगटोन्स में जाओगे ये आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर अलार्म में ये कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। तो यही है भाई यहाँ पर कुछ इस अपडेट में, बाकी मेरे को कुछ सही देखने को नहीं मिला। तो बाकी सब तो यार आप ही के हाथ में, अगर आपको अपडेट करना तो आप कर सकते हो। बाकी यही था यार आज की इस वीडियो में। बाकी यहाँ पर अब मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको अपडेट नहीं मिला है तो कैसे आपको अपडेट इंस्टॉल करना है। सिंपल DOWNLOAD Link डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फुल रोम का, यानी कि लिखा होगा OTA और एक लिखा होगा Recovery. तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा Recovery से करना, क्योंकि उससे क्या है कि आपके फ़ोन में कोई भी दिक्कत रहेगी OTA से भी कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है। सिंपल इस तरह से आएगा, यहाँ पर टैप करना आपका miui 12 का लोगो आएगा, तीन चार बार टैप करोगे एडिशनल ऑप्शन हो जाएंगे ऑन। उसके बाद थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पर जाने के बाद चूज पैकेट अपडेट में जाना है और यहाँ पर भी आपने फाइल डाउनलोड करी हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये डाउनलोड वगैरह में मेरे मेरी तो जो फाइल है वो ही डिलीट हो चुकी है। तो फाइल आपको मिलेगी, ओके प्रेस करना है, फिर यहाँ पर ओके फाइल को सेलेक्ट करके फिर ओके कर देना। ओके करने के बाद फाइल आपकी जो भाई यहाँ पर अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका फ़ोन जो रिबूट मांगेगा, रिबूट कर देना और आपका फ़ोन जो अपडेट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपडेट कर सकते हो। बाकी आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो अपडेट की वीडियो भी मैं डाल दूंगा कैसे अपडेट करना है। बाकी यही था आज इस वीडियो में, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।